नमस्कार दोस्तों चही न्यूज में आपका स्वागत है सूरी गराण और चंदर गराण की कबरें सबसे पहले पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब शुरू कर दीजी चिया फ्रेंड सूरी गराण लगने वाला है और ये सूरी गराण कब लगने वाला और किन-किन को ये सावदानी बरतनी होगी बारत में ये बारती से मुनसार किस टाइम सूरी गराण और चंदर गराण लगेगा किस दिन से लगने वाला है किन-किन को सावदानी बरतनी होगी कर्भुती मैला अविश्य द्यान दे और इन राश्यों पर असर पढ़ने वाला है जिया फ्रे से चोध़ा को पहला घ्रैंट जो सूरी गाणपडएगा इसलिए इसे सूरी ग्राइब चकास याज रहने वाले लोगों के लिए चंदरहुर्ण काफी महतुरहेंगा क्योंकि यह भारत में दिखेगा जबकि सुर्य ग्राइड भारत में द्रस्टी को सर्थ नहीं होगा तो इसका प्रभाव भारत में नहीं पढ़ने वाला है पारत में दिखने वाले चंद्र को लेकर के अलर्ट रहने की जरूरत है खास तोर पर उन महीलाओं के लिए जोगर पहुती है गर्वती महीले को ग्रहांट नहीं देखना चाहिए पारत में दिखने वाला खंडवास चंदर ग्रहांट 28 सक्टूबर को अस्विन मास के सुकल पक्स की पूर्णी में को होगा यह अस्विन नक्सतर और मेस राशी पर लगेगा यह ग्रहांट भारत के अतरीक पूरे एसिया यूरोप अपरीका पस्चिम भक्षरिम पस्तानत मांतर मासागर अमरीका का पूरी पाग अंटलार्टिक मासागर हिंद मासागर में दिखेगा बारतिय समय अनुसार चाहा का प्र ग्रहन दिखेगा वहाँ पर वेद सुतक सनान दान पूनियक करम आदि सभी नियम माने जाएंगे चंद्र ग्रहन मेस वरस कन्यास और मकर राशी वालों के लिए असुब है और कष्टकारी रहेगा जबकि शिंग तूला धनू और मेन राशी के लिए सामानी रहने वाला मित कंकन खंडवास चंदर सूर्य ग्रहन भी कहा चाहेगा बारती समुनसार इस पर सराते नौबच के चालिस बजे होने वाला मौक सराते एक बच के उननीस बजे होगा यह सूर्य ग्रहन उत्री वर दक्षणी अमरीका तदा पस्टिम ग्रिन लैंड में तर्शिय होगा और बा अच्छी अप्डेट पर निकली चैनल को सब्सक्राइब चरू कर दीचाएगा